हालो फ्रेंड्स आज मैं जो यह पर्स बनाने जा रही हूं उसका मेजर्मेंट इस प्रकार है एक पीस मैंने लिया हुआ है 12 वाई 10 का वन पीस लिया हुआ है 24 वाई 10 का और बैल्ट के लिए ही मैंने 3Y40 की एक बैल्ट तयार की हुई है इसमें फॉर्म और लाइनिंग लगाकर इस पर चेक काट दिया है अब सबसे पहले मैंने इस पर यह हैंडवक से मैंने यह हर्ट से बनाय हुआ है इस पर फैबरिक कलर से ड्रॉप गिया हुआ है और यह मैंने हाथ से ही इस पर बीड्स लगाय हुए है सबसे पहले मैंने कप्रे को लिया है इस पर फॉर्म और लाइनिंग लगाकर चेक काट लिया है इसके बाद मैंने यह मोती अटेच किये हुए है इस पर लगाने के लिए मुझे एक जिप चाहिए और पॉंप पॉंप चाहिए जो मैं इसकी डेकोरेशन के लिए इस पर लगा हुए तो सबसे पहले हमें इस पर यहां पर इस जिप को फिक्स करना है इस जिप को लगाने के लिए यहां पर हम शिलाई कर देंगे फिर इसको उन्टा करके इसके ऊपर शिलाई करेंगे अब हम इस पर जिप को अटेज करते हैं कर दो सबस्ते हैं यह हमारी जिपटेच हो गई, अब यह इस तरह से हो गया, अब हम इसको ऐसे रख लेंगे और जो यह पीज बनाया था इसको यहां पर पीछे की साइड इसको यहां पर इसको अटेच कर देंगे तो सबसे पहले हम इसको उटा करेंगे और इसको जिपको एक साइड में उपर के साइड करके और यह दोनों साइड यहां पर और यहां पर दोनों साइड सिलाई कर देंगे यह फ्रंट साइज हमारा बन गया है यह आगे का हिस्सा हमारा बन गया है इसको दौनों साइड में सिलाई कर दिये और यह सिधर कर दिया है अब हम इसको पीछे की साइड इसको अटेच करेंगे यहां पर इसको यहां अटेच करेंगे तो इसके लिए मैं इसके ऊपर यहां पर जिप लगाने में इस ऊपर वाले पोर्शन में यहां पर जिप लगाने में तो पहले हम जिप को इस वाले पोर्शन में यहां पर अटेच करेंगे पेले पीछे वाली पोर्शन में इसको जिकरों अटेज करएंगे पीछे वाले बोर्षन में यह पटेच हो गई है अब आगे का पोर्षन लेंगे और इसको ऐसे करके यहां पर चलाई कर देंगे यह हमारी बैक साइड में जिपटेच हो गई है अब इस तरह इसे दिखने लगा यह फ्रंट साइज और यह बैक पोर्षन अब इसको हम यहां से ऐसे करते हुए इसको यहां से बैक कर देंगे यह देते हैं जो जिप है इसको बैक साइड में निज़ देंगे और यह पोर्षन है इसको यहां पर यहां पर स्लाइब आदेंगे झालओे इसको यहां पर यहां से बादेंगे यह हमारा पर त्यार हो गया है यह जीप अटेश हो गई यह फ्रंट वी हो गया अब इसमें इस बेल्ट को जो मैंने यह बेल्ट पनाई होगी इसको अटेश करेंगे इसको हम हाथ से ही अटेश करेंगे इसको अटेश करने के लिए अटेश करेंगे इसको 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 अटेश करेंगे अधर अटेज्च करेंगे अधी अधी कि अधी दोनों साथ अटेज्च करते हैं उसके वाल हम इसमर कोंपों बनाएते उसको अटेज्च इसको अटच करने के लिए ये किनारे पर हम इसको ऐसे करके लगाते हुए चले जाने हैं यह पर्स में मैंने पॉम पॉम अटच कर दिये हैं यह नीचे की साइड अब यह उपर की साइड मैंने यह यहां पर यह मोतियों के साइड अटच किये हुए हैं यह इस पर ऐसे करके लगा दिये हैं यह मैंने पॉम पॉम डाले उसके बाद इसमें बीट्स कराएंगे लगा हैं इसे कि एक हुक्त साही carte 4 में फिर उसके बाद बीडों 20 इसमान साइज की बःगा उए आप एफ आप झाल झाल झाल